हेलो दोस्तों, तो हम लोग आज बात करने जा रहे हैं Bhartiye samvidhan के बारे में। बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्ट बताएँगे हम आपको, जो कि आपके एग्जाम में चाहे एसएससी हो, चाहे यूपीएससी हो, चाहे स्टेट पीएससी हो, चाहे वनडे एग्जाम हो, हर एक एग्जाम में यह फैक्ट पूछे जाते हैं। तो चलिए हम लोग अब इसके बारे में शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहला फैक्ट यहाँ पे देखिए, Bharat का जो संविधान का जो आपका उद्देशिका है, जिसमें कहा गया है हम Bharat के लोग, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जो Bharat का पावर है वह Bharat के लोगों के हाथ में है, यह किसी के और के हाथ में नहीं है। सरकार भले लोग चुनते हैं, सरकार लोग हटाते हैं। तो यहाँ पे सिंपल सा मतलब यही होता है कि हम Bharat के लोग जो बात करता है constitution या संविधान, वो यह बात करता है कि पावर या शक्ति की बात होगी तो Bharat के लोगों के हाथ में है। प्रस्तावना की उसके बाद में भारत का संविधान सर्वोच्च इसमें विधान है, जो संविधान द्वारा 26 नवंबर 1949 को पारित हुआ। 26 जनवरी 1950 से यह प्रभावी हुआ। 26 नवंबर को Bharat के संविधान दिवस के रूप में घोषित किया, जबकि 26 जनवरी को Bharat में गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो संविधान लागू हुआ 1949 में, और तो 26 संविधान दिवस आपको 26 नवंबर को और गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को। संविधान लागू जो प्रॉपर रूप से लागू हुआ 26 जनवरी 1950 को, लेकिन इसमें से कुछ पार्ट जैसे उनचास में ही लागू हो गया था। Bhartiye samvidhan का निर्माण कब और कैसे हुआ? तो संविधान सभा के द्वारा 26 नवंबर 1949 को मसौदा प्रस्ताव प्रस्ताव पारित किया गया था। 1939 में लाहौर अधिवेशन के प्रस्ताव के बाद 26 जनवरी 1930 को संपूर्ण स्वराज दिवस मनाया गया। इस प्रकार नागरिकता, चुनाव, अंतिम संसद आदि से संबंधित कुछ प्रथाओं को छोड़ करके 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान लागू हुआ, जो 26 नवंबर 1949 को लागू हुआ। मतलब कुछ पहले लागू हो गया और कुछ बाद में लागू हुआ। तो बाद में जो लागू हुआ वो 26 जनवरी को और पहले 26 नवंबर को। उसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग देखते हैं Bharat के संविधान में क्या लिखा है। तो सबसे बड़ा संविधान है यह, विश्व का सबसे बड़ा संविधान, लिखित संविधान Bharat का, याद रखिएगा। संविधान लागू होने का समय तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद थे, आठ अनुसूचियां थी, बाईस भाग थे। वर्तमान में यह चार सौ अड़तालीस अनुच्छेद, बारह अनुसूची और पच्चीस भाग हो गए हैं। साथ में इसमें पांच परिशिष्ट जोड़ दिए गए हैं जो कि प्रारंभ में नहीं थे। तो ये संविधान में बीच बीच में बदलाव होते रहते हैं। Bhartiye samvidhan का उद्देश्य क्या है? तो Bhartiye samvidhan बोलते देशवासियों को न्याय प्रदान करने का प्रयास किया है। सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय का मुख्य लक्ष्य व्यक्तिगत हित और सामाजिक हित के बीच सामंजस्य स्थापित करता है। हमारे संविधान निर्माताओं के समक्ष Bharat एक कल्याणकारी वेलफेयर स्टेट राज बने, इसका मेन उद्देश्य यही था कि भारतीय जो संविधान है वह जो है सो लोगों के हितों की रक्षा करे, लोगों की इच्छाओं की पूर्ति करे। मेन यही उद्देश्य है Bhartiye samvidhan का।
उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो हमारे पास में है कि Bhartiye samvidhan मतलब कि Bhartiye samvidhan कितने प्रकार के होते हैं। संविधान का वर्गीकरण अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे संकलन के आधार पे लिखित या अलिखित होता है। उसके बाद संवैधानिक संशोधन के आधार पे जो है सो नमन्य या लचीला या अनमन्य या कठोर संविधान, प्रकृति के आधार पे परिसंघीय, एकात्मक और संविधान की उत्पत्ति के आधार पे, आकार के आधार पे ये अलग अलग तरीके से संविधान का बंटवारा होता है। लेकिन आपको लिखित अलिखित याद रखना है, उसके बाद में लचीला और कठोर संविधान याद रखना है, परिसंघीय और एकात्मक संविधान याद रखना है, ताकि ये संविधान के तरह तरह के प्रकार होते हैं उसके बारे में बात करता है। उसके बाद में कहा गया है कि सबसे पुराना संविधान कौन सा है? तो ब्रिटिश संविधान की विशेषता, ब्रिटिश संविधान को संविधानों की जननी कहा जाता है, क्योंकि सबसे पुराने इस संविधान ने बाद में सभी संविधानों के लिए मार्गदर्शन का काम किया। तो याद रखा है कि ब्रिटिश संविधान सबसे पुराना संविधान है, लेकिन यहाँ पे ये बात ध्यान रखना है कि यह एक तरह से कहा जाए तो अपने जैसा कॉम्पैक्ट डॉक्यूमेंट नहीं है, ये छोटे छोटे अलग अलग दस्तावेजों में है, जबकि Bhartiye samvidhan एक लिखा गया कंप्लीट बुक है। तो यहाँ पे इसका कलेक्शन नहीं है, तो एक तरह से कहा जाता है कि यह एक अलिखित संविधान है क्योंकि कॉम्पैक्ट बुक नहीं है। ठीक है, अंबेडकर जी इसके जो है सो मनु, मॉडर्न मनु माने जाते हैं। उसके बाद में विश्व का सबसे छोटा संविधान की बात करें तो मोनाको का संविधान सबसे छोटा लिखित संविधान है, जबकि मोनाको का संविधान एक सबसे छोटा लिखित संविधान है जिसमें से छियानवे अनुच्छेद, दस अध्याय और अड़तीस हजार चौदह शब्द हैं। तो ये सबसे छोटा संविधान किसका है, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है तो याद रखिएगा मोनाको का संविधान जो है सो सबसे छोटा लिखित संविधानों में से है यह, जो कि आपको थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा। तो संविधान का मेन जो काम रहता है वह कि उसके अकॉर्डिंग देश चले, किसी के अपने रूल नहीं चले, देश जो है सो संविधान से चले और नियम सब पे अप्लाई हो, किसी खास व्यक्ति पे नियम अप्लाई हो नहीं हो ऐसा नहीं बात है। विश्व का सबसे बड़ा संविधान किसका है? भारत का संविधान विश्व के किसी भी संप्रभु देश का सबसे बड़ा लिखित संविधान है, याद रखिएगा, जिसमें अंग्रेजी भाषा के संस्करण में एक सौ छियालीस तीन सौ पचासी शब्द हैं, साथ में पच्चीस भाग हैं और उसके अलावा जैसे बाईस ए चौबीस plus four A nine A ये बाद में ऐड किया गया है, फोर फोर्टी एट जो है सो अनुच्छेद हैं, बारह अनुसूची है और संशोधन के बाद की बात किया जाए तो जबकि शब्दों के अनुसार मोनाको का संविधान सबसे छोटा लिखित संविधान है जिसमें 97 अनुच्छेद हैं। तो ये हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। संविधान दिवस आपको छब्बीस जनवरी छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। उसके बाद में ऐसा कौन सा देश का संविधान नहीं है, तो ऐसा जो देश है वह यहाँ पे आपको।